स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube channel confusion 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ पे sixty seventh BPSC PT का जो PAPER LEAK हो गया था उसमें एक बहुत बड़ी अपडेट आई है। यहाँ पे अपडेट है कि ये जो रक्षा मंत्रालय का ऑडिटर है वो पकड़ाया है, सबसे मास्टरमाइंड जो था वही निकला और उन्होंने कई प्रतियोगी परीक्षाओं में भी गड़बड़ी कर चुका है वो, और उसका नाम है कपिल देव। पूछताछ में बताई है कई लोगों के नाम, तो उन्होंने साफ-साफ बताया है कि उन्होंने कई लोगों को जो क्वेश्चन पेपर था एग्जाम शुरू होने से डेढ़ घंटा पहले ही भेज चुका था। जैसे आप लोग कुछ लोग यहाँ पे मैं देखा हूँ कुछ लोग बोलते हैं कि नहीं सर एग्ज़ाम के बाद क्वेश्चन पेपर आता, तो वो तो आप लोग के लिए आता है क्योंकि आप लोगों ने कोई सेटिंग किया हुआ नहीं है, ठीक है। जब आप लोग के पास सेटिंग नहीं किया हुआ तो आप लोग के पास कैसे दस बजे या ग्यारह बजे आपके पास क्वेश्चन आ जाता। तो ये सोचने वाली बात है, जिनके पास सेटिंग रहता है उसके पास आता है, और ऐसे ही ये मतलब बोला नहीं जाता है, बहुत लोग को पता भी है और बहुत लोग का जो सिलेक्शन हुआ है फिर वो फिर जब सेटिंग करके सिलेक्शन होते हैं तो फिर वो सेटिंग में लगते हैं। इस तरह से करके ये जो है एक सीरीज चलते रहता है और फिर उसमें और लोग जुटते जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख लें कि किन किन लोगों के नाम बताए हैं, उसमें से कुछ सरकारी अधिकारी भी हैं। तो मुझे एक बात समझ में नहीं आ रहा है कि जब इतने लोग फिर अभी फिर नया ये केस आया है, अब फिर इन्होंने नए नए लोगों का नाम दिया है, तो अब उसमें से कुछ हो सकता है बीपीएससी के अधिकारी हों या फिर कुछ और अधिकारी हों, तब उन सब नामों का फिर से जांच किया जाएगा। तो इतना जल्दी अगर सितंबर में एग्ज़ाम भी हो रहा है तो अगर बिना ये सब जो पकड़ाए हुए अगर जो गलत किए हैं अगर वो लोग पकड़ाते नहीं हैं और एग्ज़ाम करवा लिया जाता है जल्दी से, तो फिर वो लोग भी धांधली कर सकते हैं। तो मेरा जो कहना है वो ये है कि जितने भी लोगों का इन्होंने नाम दिया है उन लोगों को पहले पकड़ लीजिए, उसके बाद फिर एग्ज़ाम करवा लीजिए उसी डेट को, ठीक है, ताकि ये कम से कम छात्रों में कंफर्म रहे कि हाँ इसमें से जो पकड़ाए हैं वो बीपीएससी के एग्ज़ाम में जो था एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है उसमें किसी तरह से ये इन्वॉल्व नहीं है किसी कार्य में। तो यहाँ पे देखिए कि एसआईटी का नेतृत्व कर रहे हैं एसपी ईओयू सुशील कुमार ने रविवार को बताया कि कपिल देव कुमार प्रश्न पत्र लीक का मास्टरमाइंड गया के थाना डेल्हा की न्यू कॉलोनी निवासी शक्ति कुमार और केंद्राधीक्षक रामशरण। हाँ, यहाँ पे आइए, यहाँ पे चलिए, यहाँ पे पूरा डिटेल है, ठीक है। तो बीपीएससी सड़सठवीं सेट प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा के प्रश्न पत्र वायरल होने के मामले में 19 अगस्त को झारखंड के बोकारो के चंदन क्यारी से गिरफ्तार रक्षा मंत्रालय का ऑडिटर कपिल देव कुमार ने कई राज उगले हैं। बिहार की आर्थिक अपराध इकाई अब भी उससे पूछताछ कर रही है। अब सोचिए कि ये जो है पकड़ाया है, ये गिरफ्तार रक्षा मंत्रालय का ऑडिटर है। और एक चीज़ और इसमें अजीब लगी कि इनको जो प्रश्न पत्र जो कहा जा रहा था कि ग्यारह बजे ग्यारह बजे के बाद लीक हुआ था, इसको देखिए साढ़े दस बजे ही क्वेश्चन आ चुका था। देखिए षड्यंत्र में उसके साथ जो षड्यंत्र था उसमें करीब इसने आधा दर्जन से अधिक लोगों के नाम बताए हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार कपिल देव ने PAPER LEAK करने के षड्यंत्र में शामिल आधा दर्जन से अधिक उन लोगों के नाम बताए हैं जो उसके साथ पहले भी PAPER LEAK कराने में मदद करते रहे हैं। इनमें कुछ सरकारी कर्मचारी हैं। एसआईटी के लिए ये नाम नए हैं। उसने यह भी स्वीकार किया है कि कई अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में गड़बड़ी कर कई अभ्यर्थियों की नौकरी लगवाई है। कपिल देव से पूछताछ के आधार पर अनुसंधान की दिशा आपराधिक षड्यंत्र के साथ साथ मनी ट्रायल की ओर भी इशारा ये कर रही है। तो आप सोचिए कि इसी आधार पर ईओयू ने प्रीवियस जो कुछ ईयर के थे उनमें से जो जिनका सिलेक्शन हो चुका है उनके मेंस कॉपी को मांग करके जांच की जा रही है कि आखिर उनकी मेंस कॉपी को किसी और ने लिखा है, तो कैसे इन्होंने लिखा है, तो जिसका जो पकड़ में आया। तो आप सोचिए कि स्ट्रांग रूम से अगर कॉपी निकाल करके कोई उसका आंसर लिख रहा है तो ज़रूर अंदर के अधिकारी फंसे हुए हैं उसमें, उसमें इन्वॉल्व हैं, लेकिन अभी तक उसके अंदर के अधिकारियों को अभी तक उस पर हाथ नहीं लगाया गया है, किसी की गिरफ्तारी नहीं की जा रही है। ठीक है, यहाँ पे देखिए शक्ति कुमार का सक्रिय सहयोगी है कपिल। एसआईटी का नेतृत्व कर रहे हैं एसपी ईओयू सुशील कुमार ने रविवार को बताया कि कपिल देव कुमार प्रश्न पत्र लीक का मास्टरमाइंड गया के थाना डेल्हा के न्यू कॉलोनी निवासी शक्ति कुमार और केंद्राधीक्षक रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज डेल्हा का सक्रिय सहयोगी है। शक्ति कुमार ने कपिल देव को परीक्षा से पहले सुबह सबसे पहले इसी को भेजा गया था और यहीं से फिर धीरे करके ग्यारह पचपन ग्यारह पचास तक फिर सभी लोगों के पास धीरे धीरे करके ये क्वेश्चन वायरल हुआ था। तो शक्ति कुमार ने कपिल देव को परीक्षा से पहले सुबह दस बज के पैंतीस बजे ही प्रश्न पत्र व्हाट्सएप के माध्यम से भेजा था। कपिल देव ने उसे अपने अन्य मित्रों सहयोगियों को फॉरवर्ड किया था। पूछताछ में कपिल देव ने कई अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में भी सेटिंग और धांधली कर अभ्यर्थियों को पास कराने की बात स्वीकार की है। तो आप सोचिए कि दस पैंतीस में अगर उसके पास क्वेश्चन आ गया होगा और अगर मान लीजिए उन्होंने पंद्रह बीस सॉल्वर गैंग बैठाए होंगे एक रूम में, तो उन सभी ने मिल करके तुरंत पंद्रह बीस मिनट में सारे क्वेश्चन को सॉल्व करके उसका आंसर तैयार कर लिया होगा और अपने जो जिनको सेटिंग किया गया होगा उनको उसको आंसर पहुंचा दिया गया होगा। इसने क्या किया कि शुरुआती में दिल्ली, लेह, लद्दाख सहित कई जगहों पर अपना ठिकाना बदलता रहा और अंत में जाकर के ये पकड़ाया है, ठीक है, बोकारो से। और यहाँ पे देखिए ये जो है कपिल देव प्रयागराज, प्रयागराज रक्षा लेखा महानियंत्रक प्रयागराज के आईटी और सिस्टम डिवीजन में ऑडिटर के पद पर कार्यरत है। तो सोच सकते हैं कि ये सब भी ऐसा नहीं है कि वो लोग हैं तो मतलब जब जैसे बीपीएससी वाले में ही है तो उसमें ना जाने कितने लोग उसमें भ्रष्ट होंगे, लेकिन फिर भी कभी क्या होता है कभी उस पर जांच आया नहीं है अभी तक, ठीक है। तो इसलिए उस पर अभी बचे हुए हैं, अगर अच्छे से जांच किया जाए तो ज़रूर उसमें भी पकड़ में आएंगे, लेकिन अभी जो है ये सब जो सॉल्वर गैंग है उसको पकड़ने में ज़्यादा ये लोग बिजी है।
तो यहाँ पे अब देखना पड़ेगा कि प्रयागराज का गलत पता देकर भरा था फॉर्म। और सबसे बड़ी बात कि इसने भी बीपीएससी का फॉर्म भरा था और खुद एग्जाम इसने भी दिया था। कपिल देव ने भी पीटी परीक्षा दे रहा था, उसका परीक्षा केंद्र डुमरांव में था, उसने परीक्षा फॉर्म में प्रयागराज का गलत पता दिया था। बीपीएससी के पेपर कपिल देव के जरिए ही बाकी लोगों तक पहुंचे थे और ईओयू ने उसके पास से दो मोबाइल फ़ोन, एयरटेल और जियो के दो SIM card, Punjab national bank के चार तथा भारतीय स्टेट बैंक का एक डेबिट कार्ड के अलावा फर्जी नाम से बनाए गए दो मतदाता पहचान पत्र भी बरामद किए गए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सभी फर्जीवाड़ा यहाँ से बहुत ज़्यादा होता है और ये तो केवल एक इसका गैंग है, और भी कुछ गैंग जो हैं वो सक्रिय थे, तो हो सकता है उन लोगों को भी अभी पकड़ में आना बाकी है। तो ये जो है ये केस अभी तक यहाँ पे 19 लोग जो हैं वो जेल जा चुके हैं और यहाँ पे है कि अब देखना है कि और कितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, क्योंकि अब और नए नाम आ चुके हैं, इसमें ऐड हो चुके हैं, जिसमें कपिल देव ने नाम लिया है। अब उन लोगों को पकड़ होगा, अब उन लोगों से जांच की जाएगी, उन लोगों का जांच किया जाएगा। तो ये भी देखना है दिलचस्प होगा कि आगे और कितने लोग इसमें पकड़ाते हैं। ऐसा लग रहा है कि जो 67th BPSC 8 मई को हुआ था उसमें लगता है कि अधिकतर से ज़्यादा करीब 80% सीट लगता है बिक चुका था, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है और देखने वाली बात है कि क्या कार्रवाई आगे होता है इन लोगों पे या फिर इन लोगों को बेल मिल जाता है, क्योंकि बेल मिल जाएगा तो फिर ये अगले एग्ज़ाम में फिर से यही धंधा शुरू करेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इसमें करोड़ों रुपए का इसमें कमाई होता है। तो ये चीज़ जो है अगर छूट जाने के बाद फिर से वो अपने सक्रिय हो सकते हैं। तो ये जानकारी देना था, ये लेटेस्ट है, आप लोग देख सकते हैं 22 अगस्त 2022 को ये जो है ये अपडेट आई है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।